रंजिश ही सही दिल दुखाने के लिए आ, आ फिर से मुझे छोड़ जाने के लिए आ। फराज साहब की यह लाइन आज नीतीश कुमार पर बिल्कुल सटीक बैठ रही है। नीतीश कुमार ने बिहार के मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा दे दिया है। राज्यपाल राजेंद्र विश्वनाथ आर्लेकर से मिलकर नीतीश कुमार ने महागठबंधन के नेता का पद त्याग दिया और बीजेपी की अगुवाई वाले NDA में शामिल हो गए। इन दस सालों में नीतीश कुमार ने पांचवी बार पलटी मारी है, लेकिन वो मुख्यमंत्री पहली या दूसरी बार नहीं बल्कि नौवीं बार बने हैं। कभी NDA के साथ गठबंधन में रहकर CM, कभी UPA के साथ, कभी नए-नए बने इंडिया अलायंस के साथ। नीतीश कुमार ने महागठबंधन सरकार से इस्तीफे के तुरंत बाद अपनी चुप्पी तोड़ी। उन्होंने बताया कि आखिर क्या परिस्थितियां थी जिसके चलते उन्हें इस्तीफे के लिए मजबूर होना पड़ा। इंडिया अलायंस पर तंज कसते हुए नीतीश कुमार ने कहा कि वहां भी लोगों को तकलीफ थी, यहां भी लोगों को तकलीफ थी, काम नहीं होने दिया जा रहा था, इसलिए हमने पार्टी के लोगों की राय सुनी और इस्तीफे का फैसला किया। नीतीश कुमार अगस्त 2022 में बीजेपी से गठबंधन तोड़कर राजद के साथ आए थे। राजनीति में नीतीश कुमार का ये पहला यू टर्न नहीं था। वजह है कि तब ना उनके बीजेपी से गठबंधन तोड़ने को लेकर हैरानी हुई थी और ना ही राजद के साथ नई सरकार बनाने से। पिछले कुछ दिनों से बिहार की राजधानी पटना से आ रहे सभी संकेत एक तरफ इशारा कर रहे थे कि इंडिया गठबंधन को एकजुट करने की कोशिश में लगे नीतीश कुमार अब खुद ही गठबंधन को छोड़कर दूसरे गठबंधन में जा सकते हैं, जिसका राजनीतिक विकल्प देने की कोशिश ये वो कर रहे थे। ये तो हुई नीतीश की बात। अब आपको हम वो भी बयान सुनाने जा रहे हैं जो नीतीश के इस्तीफे के बाद विपक्षी दल बोल रहा है। राजद और कांग्रेस के कई नेताओं के बयान सामने आ रहे हैं। कोई उन्हें गिरगिट कह रहा है तो कोई उन्हें पलटू राम बता रहा है। कोई कई लोगों का मानना है कि नीतीश कुमार की राजनीति अब खत्म होने वाली है। बिहार में 2025 में होने वाले विधानसभा चुनाव में उनका पत्ता साफ हो जाएगा। कुछ नेताओं का कहना है कि जब नीतीश कुमार NDA को छोड़कर महागठबंधन में शामिल हुए थे तभी ये तय हो गया था कि एक दिन ये आदमी फिर से पलटी मारेगा। कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे ने कहा कि tejashwi yadav और लालू प्रसाद यादव ने इस बारे में उन्हें संकेत दिया था और आज यह सच हो गया है। ऐसे में देश में बहुत सारे लोग हैं, आया राम गया राम। केंद्रीय मंत्री गिरिराज सिंह ने कहा कि नीतीश को मैं धन्यवाद देता हूं कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया, उनकी जो भी मजबूरी रही, लेकिन बिहार पेशोपेश में डेढ़ साल में बिहार में जंगल राज टू की स्थिति आ गई थी। अगर tejashwi yadav की ताजपोशी हो जाती तो बड़ी कठिनाई होती। भाजपा जंगल राज नहीं आने देगी। नीतीश को चचा कहने वाले बिहार के उप मुख्यमंत्री tejashwi yadav ने नीतीश कुमार के पलटने पर कहा कि cm nitish kumar आदरणीय थे और हैं। कई चीजें नीतीश कुमार के नियंत्रण में नहीं हैं। गठ-, महागठबंधन में राजद के सहयोगी दलों ने हमेशा मुख्यमंत्री का सम्मान किया है। कांग्रेस महासचिव जयराम रमेश ने भी नीतीश कुमार पर तंज कसा है और ट्वीट करते हुए लिखा है कि बार बार राजनीतिक साझेदारी बदलने वाले नीतीश कुमार रंग बदलने में गिरगिटों को कड़ी टक्कर दे रहे हैं। लालू की बेटी रोहिणी आचार्य ने उनकी तुलना कूड़े से की है। उन्होंने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर ट्वीट करते हुए लिखा, कूड़ा गया फिर से कूड़ेदानी में, कूड़ा मंडली को बदबूदार कूड़ा मुबारक। ओपी राजभर ने कहा, विरोधियों ने ठाना है कि 2024 में मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाना है और उसी का नतीजा बंगाल में दिखा, जिसकी शुरुआत ममता बनर्जी ने की, फिर बिहार में दिखा। इसके दोषी अखिलेश यादव हैं। वे नहीं चाहते कि नीतीश कुमार इंडिया गठबंधन में रहें। यह लोग तय है कि सभी विपक्षी के लोग चाहते हैं कि पीएम मोदी फिर से प्रधानमंत्री बने। असदुद्दीन ओवैसी ने नीतीश कुमार के साथ नरेंद्र मोदी और tejashwi yadav पर भी निशाना साधा है। उन्होंने कहा कि बिहार की जनता के साथ धोखा हुआ है। उन्होंने मांग की है कि इन तीनों को बिहार की जनता से माफी मांगनी चाहिए। कल तक नीतीश कुमार कहते थे कि ओवैसी बीजेपी की बी टीम है। अब बताइए नीतीश कुमार को इनकी बीजेपी की बी टीम कौन बोलेगा। इन सभी नेताओं के बयानों के बीच सोशल मीडिया पर तेज प्रताप यादव का पोस्ट बहुत तेजी से वायरल हो रहा है। तेज प्रताप यादव ने सोशल मीडिया पर लिखा, जब भाव न जागा भाव में, उस भाव का कोई भाव नहीं, ऐसी भाव का कोई स्थान नहीं जिनका भाव नहीं, अपनों की भाव में कहाँ रखी है भाव तेरी, जिनका ख्याल तेरी भाव में, बस सत्ता का ख्याल है तेरी भाव में, अपनों के भाव का क्या हुआ। बिहार की राजनीति में बहुत तेजी से घटनाक्रम बदल रही है। कई दिनों से चल रहा कयास का आज अंत हो गया। नीतीश ने आज मुख्यमंत्री पद से इस्तीफा सौंप दिया और NDA में शामिल हो गए। इस पर अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर दें। हमारे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, शेयर करें। शुक्रिया।